मैं राहुल कुमार, स्वागत है आपका VARANYAM Education के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सेल के बारे में, और ये एक्सेल जो है वो CPT के एग्जाम पे आधारित है। और ये CPT खास करके हम सीजीएल को लेकर माइंड सेट करके बना रहे हैं, और भी बहुत सारे राज्य स्तरीय जॉब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इससे पिछले के वीडियो में हम basic knowledge of M S Excel के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं कि एक्सेल क्या होता है और एक्सेल को हम लोग ओपन कैसे करते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम आपको बताएंगे कि एक्सेल के फाइल को हम लोग फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं, मतलब जो सेल होता है, सेल मतलब छोटे-छोटे जो बॉक्स बने हुए होते हैं उसे सेल कहते हैं। इसे सेट कैसे करेंगे और मर्ज कैसे करेंगे, कोई भी मार्जिन वगैरह सेट करना है, तो इस तरह का जो तमाम तरह की बातें होती हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर से देखिए, यहाँ पर टेबल के बारे में है, टेबल फॉर्मेटिंग के बारे में, इसके बारे में है, यानी कि हम आ, कुछ लिख कर उसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट, यानी कि जो भी फंक्शन वहाँ पे होते हैं उसके बारे में बताएंगे। और उसके बाद फिर हम इसमें चार पांच क्लास यानी कि चार पांच वीडियो लाने के बाद फिर आपको इसका क्वेश्चन वगैरह भी लाएंगे। तो आप M S Word, sorry M S Word नहीं, एम एस एक्सेल ओपन कर लीजिए। एम एस अगर एक्सेल ओपन करने नहीं आता तो हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको ओपन करने के लिए हम बता चुके हैं कि क्या ओपन करना है। अब जब आप पिछले वीडियो अगर आप देखे होंगे तो उसमें हम यहाँ पर आ, सेव करके ऊपर में आपको फाइल का नाम दिखाए होंगे कि राहुल कुमार और जो भी एग्जाम देना है उसका नाम, साथ ही रोल नंबर भी आपको ऊपर में लिखना है, ठीक है। तो ये चीज़ें लिखने के बाद अब यहाँ पर से आप समझिएगा कि ये सेल फॉर्मेटिंग होता क्या है। एक्चुअल में सेल फॉर्मेटिंग कहते हैं किसी भी सेल में लिखे हुए वर्ड या कंटेंट को आप कैसे सजाते हैं। सजाने का मतलब हो गया फॉन्ट क्या रखते हैं, बोल्ड कैसे करते हैं, इटैलिक कैसे करते हैं, किसी को अंडरलाइन करना है वो कैसे करेंगे, तमाम तरह की जो बातें होती हैं आप यहाँ से कर पाएंगे। समझिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जब भी आप लिखते हैं, जैसे आप यहाँ पर लिखें इस प्रकार से, तो आप जब भी इस तरह का यहाँ पर से लिखिएगा, लिखने के बाद आपको क्या करना है, पहले आपको हम कम ही वर्ड पे आपको दिखाते हैं, बाकी फिर आपको आगे चल के क्वेश्चन पे तो दिखाएंगे ही। आपको बस वो वर्ड या फिर जो कंटेंट लिखा हुआ उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आप ऊपर में देखिएगा कई तरह के फ़ॉन्ट होते हैं, आप यहाँ पर से अलग-अलग प्रकार का फ़ॉन्ट रख सकते हैं, लेकिन आपको जो इंस्ट्रक्शन में कहा जाएगा आपको वही फ़ॉन्ट रखना है। 90% इंस्ट्रक्शन में एरियल फ़ॉन्ट, वर्धना या टाइम्स न्यू रोमन, इस तरह का फ़ॉन्ट का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगर टाइम्स न्यू रोमन बोला तो आप टाइप करके इंटर बटन प्रेस कीजिए, यानी कि आप इसमें ढूंढिए नहीं कि कहाँ पर है टाइम्स न्यू रोमन, कहाँ पर वर्धना है, इसमें ढूंढने में ज़्यादा समय लग जाएगा। उससे बेहतर है कि आप कीबोर्ड में, कीबोर्ड से जाइए और वर्धना लिखकर इंटर प्रेस कर दीजिए, तो वही फॉन्ट क्या होगा यहाँ पर नाम में सेट हो जाएगा। अगर किसी वर्ड को अगर बोल्ड करना है तो सेलेक्ट करके बी वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वो बोल्ड होगा। बोल्ड कहने का मतलब यह हुआ कि जो वर्ड नॉर्मल है उसके अपेक्षा वो थोड़ा डार्क लगेगा। अगर आई वाला फंक्शन पे क्लिक करेंगे तो इटैलिक होगा और यू वाला पे क्लिक करेंगे तो अंडरलाइन होगा। अंडरलाइन को अक्सर जो टाइटल वगैरह लिखा जाएगा, जैसे टाइटल लिखने के लिए सेल को मर्ज किया जाता है, और मर्ज कैसे करेंगे, जैसे अगर आपको ए से लेकर यहाँ से लेकर आप जो देख रहे हैं यहाँ पर से A B C D E एफ तक, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः कॉलम को हम सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद आप माउस का कर्सर आप देख सकते हैं यहाँ पर से मर्ज एंड सेंटर लिखा हुआ है। तो मर्ज करने से होता क्या है, ये जो बीच का जो लाइनिंग है सभी लाइन इरेज हो जाएगा, ठीक है। और आप यहाँ पर मर्ज पे क्लिक किए तो ये काम हो गया। अब जैसे यहाँ पर लिखे हम मान लीजिए यहाँ पर लिख दिए CPT एग्जाम, ठीक है, तो CPT एग्जाम ये टाइटल हो गया। अगर टाइटल का फॉन्ट साइज अगर बोला है 16 करने के लिए, तो देखिए डिफॉल्ट रूप से यहाँ पे फॉन्ट साइज कितना शो कर रहा है, 11 यानी कि 11। अगर आप इस लिस्ट में देखिएगा तो बहुत सारा तरह का फॉन्ट होते हैं। अगर 16 है तो 16 पे क्लिक कर दीजिए, ये सेट हो गया। अगर कोई ऐसा फॉन्ट है जैसे 15 हम बोले तो 15 तो इस लिस्ट में कहीं नहीं है, तो आपको क्या करना होगा कि मैनुअल रूप से आप इस पर क्लिक कीजिए और कीबोर्ड से वन फाइव लिख कर एंटर बटन प्रेस कर दीजिए, तो ये सोलह के फॉन्ट पे सेट हो गया। अब ये बोला है कि इसका वर्धना फॉन्ट रखिए, तो फॉन्ट साइज बता, फॉन्ट तो यहाँ से साइज सेट कर लिए, इसके बगल से फॉन्ट सेट किया जाता है। फॉन्ट का मतलब होता है लिखने का अलग अलग प्रकार का स्टाइल, जो लिखने का अलग अलग तरह का स्टाइल होता है उसी को कहते हैं फॉन्ट स्टाइल, ठीक है। अगर यहाँ पर वर्धना बोला गया तो वर्धना करिए। अगर आपको ये बोला गया कि एरियल ब्लैक में रखना है तो ठीक है, तो आप एरियल ब्लैक कर दीजिए। अगर ये बोला टाइम्स न्यू रोमन रखना है तो आप टाइम्स न्यू रोमन इंटर मतलब सर्च करके इंटर बटन प्रेस कर दीजिए। अगर इसको बोल्ड बोला है और अंडरलाइन बोला है तो ये चीज़ें आप एम एस वर्ड में भी पढ़े होंगे, ठीक है। तो बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन ये सभी चीज़ में कोई कंफ्यूजन नहीं है। इसके जस्ट बगल में यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे, इसको कहा जाता है बॉर्डर। देखिए बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन और फॉन्ट चेंज करना और साइज चेंज करना, ये एम एस एक्सेल के जितने भी CPT के क्वेश्चन रहेगा, किसी भी तरह का रहे, पावर पॉइंट का रहे, एम एस वर्ड का रहे, एक्सेल का रहे, सब में काम आएगा। इसमें एक बॉर्डर नाम का ऑप्शन होता है, ये भी एक्सेल में बहुत बड़ा ए, मतलब रोल निभाता है या फिर कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। अब कैसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसके बारे में हम लोग समझते हैं। ये जो लाइनिंग आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये लाइन दरअसल में प्रिंट में नहीं आता है, यानी कि जब हम प्रिंट मारते हैं और प्रिंट में ये चेक करना चाहेंगे कि ये लाइनिंग आया होगा तो ये लाइन प्रिंट में नहीं आता है। और ये चीज, ये चीज़ें चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो प्रिंट, प्रिंट प्रीव्यू चेक करना पड़ेगा। प्रिंट प्रीव्यू चेक करने के लिए आपको बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, तो कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ टू प्रेस करना है, ठीक है। जब कंट्रोल प्लस एफ टू प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर जो नाम लिख रखे वो भी देख सकते हैं, CPT एग्जाम लिख रखे वो भी देख सकते हैं। आप एक बात को यहाँ पर गौर कर रहे होंगे कि पूरा ब्लैंक शो कर रहा है, ठीक है। तो ये ब्लैंक शो कर रहा है इसलिए शो कर रहा है क्योंकि हम बॉर्डर अभी तक अप्लाई नहीं किए। अगर हम यहाँ पर से इस तरह का कंटेंट को पूरा सेलेक्ट करके और यहाँ पर से बॉर्डर वाला ऑप्शन पे जाते हैं और इसमें लिस्ट पे क्लिक करेंगे, इसमें कई तरह का बॉर्डर आ जाएगा, लेकिन हमको सभी से अभी फिलहाल मतलब नहीं है, इसमें हमको ऑल बॉर्डर से मतलब है। ऑल बॉर्डर पे जैसे क्लिक करेंगे तो जो पहले से लाइनिंग था उसके अलावा एक लाइन एक्स्ट्रा आ गया, और ये जो लाइन आया है इसे सॉलिड लाइन कहा जाता है, और ये लाइन प्रिंट में आएगा। अगर प्रिंट में क्या आएगा क्या नहीं आएगा ये चीजें आपको चेक करना है, तो कंट्रोल प्लस एफ टू फिर से प्री, आ, मतलब प्रेस करके देखिए। अब आप देख पा रहे होंगे कि जहां तक हम सेलेक्ट करके बॉर्डर अप्लाई किए थे उतना तक में लाइन शो कर रहा है और बाकी नीचे फिर उसी तरह से ब्लैंक शो कर रहा है। I hope कि ये सारी चीज़ें समझ पाए होंगे, ठीक है। इससे आगे का होता है, दो चीज़ें होती हैं। एक को कहते हैं फिल कलर। फिल कलर यानी कि किसी भी सेल को सेलेक्ट करके उसके पीछे का बैकग्राउंड कलर बदलते हैं। जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक सेल को सेलेक्ट किए और अभी फिलहाल यहाँ पर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद किसी भी तरह का जब हम कलर करेंगे तो आप देख सकते हैं कि उस सेल के पीछे का बैकग्राउंड कलर जो है वो ग्रे कलर टाइप का चेंज हो गया। आप यहाँ पर जो दो नाम लिख रखे हैं इसका कलर अगर बदलना चाहते हैं तो इसे कहा जाता है फॉन्ट कलर। फॉन्ट का मतलब होता है जो लिखे हुए वर्ड होते हैं उसका कलर। तो हम यहाँ पर से जो नाम लिख रखे हैं इसे सेलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पर से देखिएगा कलर के ऑप्शन दिए हुए हैं, इसके लिए एरो बटन पे क्लिक करना होगा। इसमें कई तरह के कलर कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। आप इनमें से जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहते हैं, चूज करना चाहते हैं, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपको वो फॉन्ट उस टाइप का कलर में फिल हो जाएगा। I hope कि ये सारे चीज़ें समझ पाए होंगे। इस वीडियो में हम आज आपको फॉन्ट से रिलेटेड तमाम तरह की बातें आपको बताए हैं। अगले वीडियो में हम अलाइनमेंट समझेंगे, लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई क्या होता है, रैप टेक्स्ट क्या होता है इसके बारे में समझेंगे, कट कॉपी पेस्ट भी अगले वीडियो में समझेंगे, मर्ज भी विस्तार रूप से अगले वीडियो में समझेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह का वीडियो तुरंत मिले और आप उस वीडियो को जल्दी देखकर आप अपना सारा जो पढ़ाई है या फिर CPT का जो कंटेंट बचा वो सब आप उसे समझ सकें। अगर ये CPT का प्रोजेक्ट आपको चाहिए, अगर आप Patna से दूर रहते हैं, CPT का प्रोजेक्ट चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर कॉल से बात ना हो पाए तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सअप पे मैसेज भी कर सकते हैं, तो मैसेज का भी आपको रिप्लाई दिया जाएगा। अगर आप क्वेश्चन लेना चाहते हैं M S Word, Excel, PowerPoint तीनों का आपको क्वेश्चन मिल जाएगा।